नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों, हमारी आज की वीडियो का टाइटल है On Killing a Tree, जिसके पोएट हैं जीव पटेल। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो आइए दोस्तों बढ़ते हैं अपने सबसे फर्स्ट स्टैंजा की ओर। It takes much time to kill a tree. Not a simple jab of the knife will do it. It has grown slowly, consuming the earth, rising out of it, feeding upon its crust, absorbing years of sunlight, air, water, and out of its leprous height sprouting leaves. तो दोस्तों अपने फर्स्ट स्टैंजा में पोएट कह रहा है कि एक नाइफ के कट से ट्री को ख़त्म नहीं किया जा सकता। एक ट्री धीरे-धीरे ग्रो होता है क्योंकि उसकी रूट्स सॉइल से बंधी हुई हैं, इसी वजह से वो सॉइल से बंधा हुआ है। उसे ग्रो होने के लिए sunlight, water और air की ज़रूरत होती है और कई सालों से ये सब लगातार यूज़ करने से उसका तना यानी उसकी बार्क बहुत बड़ा और मोटा हो जाता है और उसकी शाखाओं पर बहुत सारी पत्तियां उग जाती हैं। आइए दोस्तों अब हम अपने सेकंड स्टैंजा की ओर बढ़ते हैं। So hack and chop, but this alone won't do it. Not so much pain will do it. The bleeding bark will heal and from close to the ground will rise curled green twigs, miniature bough, which if unchecked will expand again to former size. तो दोस्तों अपने सेकंड स्टैंजा में पोएट बता रहा है कि हम ह्यूमंस ट्री की बार्क को यानी उसके तने को कुल्हाड़ी के जोरदार वार से कई पार्ट्स में चॉप कर देते हैं, लेकिन ये ट्री को डिस्ट्रॉय करने के लिए, उसे ख़त्म करने के लिए सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि जैसे हम ह्यूमंस के कट्स या जख्म कुछ ही दिनों या महीनों में दोबारा ठीक हो जाते हैं, वैसे ही ट्री की बार्क पर किया गया कट दोबारा ठीक हो जाएगा और फिर वहां से ब्रांचेस निकलना शुरू हो जाएंगी। आइए दोस्तों अब हम अपने थर्ड स्टैंजा की ओर बढ़ते हैं। No, the root is to be pulled out, out of the anchoring earth. It is to be roped, tied and pulled out, snapped out और pulled out entirely, out from the earth cave, and the strength of the tree exposed, the source white and wet, the most sensitive hidden for years inside the earth. तो अपने थर्ड स्टैंजा में पोएट कह रहा है कि अगर आपको ट्री को किल करना है यानी उसे ख़त्म करना है तो आपको उसकी रूट्स पर वार करना होगा, यानी उसे जड़ समेत निकालना होगा। आपको उस ट्री को अर्थ से अलग करना होगा जो उसे ग्रो होने के लिए सपोर्ट दे रही है। ट्री की रूट्स अर्थ के अंदर सॉइल में बहुत गहराई तक होती हैं और वही सॉइल उसे बांध कर रखती है, और उसी जगह से आपको ट्री का सबसे sensitive पार्ट यानी रूट्स को डिटैच करना है। रूट्स वाइट और बहुत गीली होती हैं।
आइए दोस्तों, अब हम अपने आखिरी स्टेंजा की ओर बढ़ते हैं। Then the matter of scorching and choking in sun and air, browning, hardening, twisting, withering, and then it is done. तो अपने आखिरी स्टेंजा में पोएट कहता है कि अब जब हम पेड़ को अर्थ से अलग कर देते हैं, यानी उसको जड़ समेत निकाल देते हैं, तो धीरे-धीरे करके गर्मी और हवा की मदद से वो मुरझा जाएगा और कुछ ही दिनों में वो सूख जाएगा और उसका जो तना होगा, यानी जो उसकी trunk होगी, वो धीरे-धीरे करके ब्राउन हो जाएगी, वो मुड़ जाएगी, यानी ट्विस्ट हो जाएगी और बहुत ज़्यादा सख्त हो जाएगी और इसी तरीके से एक दिन ये पेड़ मर जाएगा। तो दोस्तों, आप भी ये सोच रहे होंगे कि एक्चुअली पोएट कहना क्या चाहता है। दोस्तों, ये poem On Killing a Tree एक sensitive poem है और पोएट यहाँ पे हम रीडर्स को ट्रीज को डिस्ट्रॉय ना करने के लिए बोल रहा है, लेकिन अपने एक अलग अंदाज में। वो tree को किल करना एक human being को किल करने के बराबर मानता है। दोस्तों, पोएट का ये मानना है कि tree एक लिविंग ऑर्गेनिज्म ही है और जैसे नेचर के बाकी क्रिएचर्स को जीने का अधिकार है, वैसे ही tree को भी है। लेकिन हम ह्यूमंस उसको मार देते हैं, हम अपनी क्रुएलिटी नहीं छोड़ते हैं। और ये पोयम एक स्ट्रॉन्ग आइडिया लेकर आती है कि ट्रीज और हम इंटरकनेक्टेड हैं। अगर ट्रीज नहीं रहेंगे तो शायद हम भी आज नहीं तो कल ख़त्म हो ही जाएंगे, क्योंकि ट्रीज ही हमारी लाइफलाइन है, इसीलिए उनको मारे जाना नहीं चाहिए। और लास्ट में पोएट ये संदेश देता है कि पेड़ यानी ट्रीज जो हैं वो बहुत कीमती हैं, उनकी हत्या नहीं की जानी चाहिए। वो ये भी कहता है कि पेड़ों की जड़ें बहुत ही गहराई तक होती हैं और इन्हें आसानी से उखाड़ा नहीं जा सकता। वो यहाँ पर बेसिकली इसको कंपेयर कर रहा है समाज के अंदर और ह्यूमंस के अंदर जो बुराइयाँ हैं, यानी जो बहुत ही गहरी होती हैं, जिन्हें आसानी से ख़त्म नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों, यहाँ पर इस पोयम का एक्सप्लेनेशन ख़त्म होता है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको इस पोयम का एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया होगा। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Khel Khel Me Gyan। Okay, thank you.